नमस्कार दोस्तों, मैं अनिल सैनी अपने YouTube channel smart auto car insurance में आपका स्वागत करता हूं। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे टू व्हीलर इंजन जिसमें सीजिंग हुई है वो किस कारण से हुई है और हम इसके लिए क्या करना चाहिए, या फिर हमें सीजिंग से बचने के लिए कैसा उपाय अपनाना चाहिए, या फिर हम अपने घर पे अगर टू व्हीलर इंजन की रिपेयरिंग कर रहे हैं तो वो किस तरह हम कर सकते हैं। दोस्तों, आपको इंजन दिख रहा होगा, इसमें क्या है कि सबसे पहले इंजन सीज़ हुआ था। सीज़ होने के बाद हमने इस इंजन को अपने घर पे उतारा। घर पे उतारने के बाद में हमने इसकी सबसे पहले तो सफाई करी। सफाई करने के बाद में इसकी जो जली हुई गैस्केट्स थी या फिर अपना पिस्टन, रिंग और बेरिंग थे वो हम रिप्लेस करेंगे इसमें, और रिप्लेस करने के साथ ही हम अपने इसमें नया ऑयल डालेंगे। इसके लिए सबसे पहले हमें इसकी जो ऑयल से वॉशिंग करने की ज़रूरत रहती है, जिससे कि जो अंदर इंजन के अंदर जमा हुआ डस्ट है वो बाहर आ जाए और हमारा जो इंजन है वो नए तरीके से और नए सिरे से हम उसको स्टार्ट कर सके। तो सबसे पहले हम अपनी गा-, अपनी गाड़ी का इंजन को अगर हम बांध रहे हैं तो उसमें हम इंजन के साथ में दोनों ब्लॉक्स या चेस जिसको हम बोलते हैं उनको हम बाहर निकाल लेते हैं और गाड़ी के साथ में जो भी गैस्केट्स लगी रहती हैं उन गैस्केट्स को हम चेंज करेंगे। सबसे पहले हम हाउसिंग और इसकी सफाई कर लेते हैं। हाउसिंग की सफाई करने के साथ ही हम रिंग पिस्टन, अगर हम पिस्टन नए चेंज कर रहे हैं तो हमें नए पिस्टनों की सफाई नहीं करना है, और अगर हम पुराने पिस्टन और अगर बेरिंग अगर हम वही डाल रहे हैं तो फिर उनकी सफाई करना अति आवश्यक हो जाता है। नहीं, अगर हम नहीं करते हैं तो जो बेरिंग्स और पिस्टनों पर चढ़ा हुआ कार्बन है वो वापस से उसी के अंदर रहता है और हमें फिर से वही समस्या का सामना करना पड़ सकता है। तो दोस्तों, आपको दिख रहा होगा कि हम सबसे पहले ऑयल चैम्बर और जो हमारा चेचिस है उसकी सफाई हम कर रहे हैं। साथ में हम छोटे से नीचे एक बाल्टी ले लेंगे, इसमें हम ऑयल रख लेंगे और एक ब्रश की सहायता से हम ऑयल के साथ ही उसको सफ्रेस करेंगे। फिनिश करने के बाद हम अपने जो सरफेस एरिया है उसको हम वाटर के साथ में क्लीन करेंगे और फिर उसमें हम एयर का प्रेशर देके उसको अच्छी तरीके से सुखा लेंगे। उसको सुखाने के बाद में हम फिर से एक बार जो नया ऑयल रहेगा ऑयल के साथ हम उसको पूरा भिगो लेंगे और ऑयल के साथ भिगोने के साथ में फिर हम अपन वापस से इंजन की फिटिंग को स्टार्ट करेंगे। इंजन की फिटिंग स्टार्ट करने से लिए हमें सबसे पहले जो हम गैस्केट्स बदल रहे हैं उनको चेक करना होगा कि वह गैस गैस्केट पार्ट्स के हिसाब से या फिर पार्ट की रिक्वायरमेंट के हिसाब से सही है या फिर नहीं है। सबसे पहले हम कैटलॉग अगर हमारे पास है तो हम कैटलॉग से पार्ट्स को चेक कर सकते हैं। अगर हमारे पास कैटलॉग नहीं है तो हम विजिबल तरीके से आ, ऐसे भी हम उसको चेक कर सकते हैं एक एक पार्ट्स के साथ लगाकर कि गैसकेट्स कहीं डैमेज तो नहीं है या फिर हमारा जो ब्लॉक है ब्लॉक में कहीं अंदर से रंध्र तो नहीं आ रही है। अगर वो रंध्र आती है तो फिर हमें उसकी सफाई के लिए हमें देना पड़ेगा। ये हम बेरिंग्स और पिस्टन की भी सफाई हम ईज़िली तरीके से कर रहे हैं। लेकिन सबसे विशेषकर बात हमें ये चीज़ जाननी होगी कि हमारी गाड़ी के अंदर क्या क्या पार्ट्स होते हैं। अगर आप अपनी गाड़ी की सर्विसिंग या फिर इंजन के रिलेटेड जो भी वर्क है अगर वो आप घर से कर रहे हैं तो सबसे पहले आपको एक एक पार्ट्स की जानकारी होना अति आवश्यक है कि इंजन में या फिर गाड़ी से रिलेटेड जो भी पार्ट्स हैं वो क्या क्या काम करते हैं, क्या नहीं करते हैं। उसके लिए आपको सचेत और उसकी पूरी जानकारी होना बहुत आवश्यक है। तो दोस्तों, जैसे कि मैं आपको इस वीडियो में दिखा रहा हूँ, ये हम रॉड है, जो कनेक्टिंग रॉड है उसको हम फिनिशिंग कर रहे हैं, जिससे उसका जो संपर्क है वो इंजन के होते हुए पिछले वाले टायर की कनेक्टिंग से जाके कंप्लीट हो जाए। और इसी के साथ ही हम इसको आगे और सफाई के बाद वॉशिंग, सफाई और क्लीनिंग के साथ ही हम गाड़ी में रिफिटिंग करेंगे। जैसे कि आपको दिख रहा होगा एक क्लिच प्लेट पड़ी हुई है, है ना, क्लिच प्लेट है। क्लिच प्लेट का अंदर का जो बॉक्स है वो इस तरह काम करता है, वो आप देख लो। उसको ज़्यादा अंदर एल्यूमिनियम वायर होता है, उसको ज़्यादा हमें भिगोने या फिर गीला करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हो सकता है कि वह गीलेपन की वजह से शॉर्ट सर्किट होकर ख़राब हो सकता है। इसलिए हमें उसकी ज़्यादा अंदर की तरफ कोई सफाई नहीं करना है, ये आप विशेषकर ध्यान रखना। और बाहर की बाहर ही उसकी सफाई करके उसको वापस से सुखाने के लिए रख देना, जिससे कि वह सूख जाए। और उसके साथ में आपको प्लग दिख रहे होंगे, ये प्लग्स में भी ये ये विशेषकर ध्यान रखें कि इसमें ऑयल या फिर पानी नहीं जाए। जैसे कि ये हमारी आउटलेट और इनलेट वाली दो बेरिंग्स क्लीजेज रहती हैं, ये क्लीज को और क्लीज का जो बॉक्स है उसकी सफाई हम अच्छे से कर लेते हैं। और इसके साथ ही हम इंजन का जो वर्क है वो वापस से स्टार्ट कर सकते हैं या फिर इंजन की फिटिंग को भी हम शुरू कर सकते हैं। दोस्तों, जैसे कि मैं आपको इस वीडियो में देखने को दिख रहा होगा कि ये हमारी क्लिच बाय क्लिच प्लेट्स हैं, जो क्लिच प्लेट हम चेंज करते हैं ये मार्केट में अगर ये भी ख़राब हैं तो आप इंजन के साथ में ही क्लिच प्लेट को भी आप इजीली तरीके से चेंज कर सकते हैं। कि दोस्तों, जैसे कि इस वीडियो में हमें ये देख रहे हैं कि इंजन बाहर की तरफ रखा हुआ है, लेकिन हम इसका जैसे ही रिफिटिंग करेंगे तो उसमें काफ़ी समय लग जाएगा। जैसे कि आपको टू व्हीलर में जैसे कि ये हेड है, हेड में क्या काम चल रहा है, बल्ब को देख रहे हैं हम कि बल्ब बराबर काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। अगर बल्ब बराबर काम नहीं कर रहा है तो हम हेड के साथ में बल्ब को भी या फिर हेड को भी हम चेंज कर सकते हैं। हेड इससे क्या होगा कि आपकी गाड़ी का इंजन एक बार तो बन जाएगा, लेकिन आपको जो असुविधा अब इस समय हुई फिर वो आपको बार बार नहीं होना। आपका इंजन लंबी सर्विस देने के लिए तैयार है।
है ना। ऐसे ही रोचक जानकारी और लेटेस्ट जानकारी पाने के लिए सबसे पहले मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन अवश्य दबा दें, जिससे जो भी आगे जो वीडियो मैं आप आपके लिए लेके आऊँ उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे। धन्यवाद दोस्तों।